नमस्कार, और सबसे पहले तो आपको बैकग्राउंड बदला बदला सा लग रहा होगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं थोड़ा सा अर्जेंट काम से बाहर आया हूँ, तो कुछ दिन तक आपको कुछ वीडियोस में जो है बैकग्राउंड अलग दिखेगा, फिर थोड़े दिन बाद से आपको सेम दिखेगा। और मेरी कुछ वीडियोस प्री रिकॉर्डेड भी है isl के टीम के स्क्वाड को लेकर, तो उसमें हो सकता है आपको कि जो बैकग्राउंड है सेम दिखे, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आप संभाल लीजिएगा, फिर कुछ दिन की बात है, ठीक है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अंडर 17 एशियन qualifiers जो हो रहा है उसके बारे में। तो देखिए, ये टूर्नामेंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो टूर्नामेंट से बताते हैं कि आपकी नींव जो है कितनी मजबूत हो रही है, क्योंकि जूनियर लेवल पे हम जितना अच्छा काम करते हैं और उस चीज को जितना मोमेंटम में रखते हैं उतना फर्क सीनियर तक पहुंचता है। तो आज इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि कैसे हमारा ग्रुप है, हमारे क्या चांसेस बनते हैं qualify करने के, और लाइव स्ट्रीमिंग को लेकर भी कुछ बातें हैं वो भी हम जरूर करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो हमें ग्रुप डी में और हमारे साथ कुवैत, सऊदी अरेबिया, म्यांमार और मालदीव्स। और मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि इस ग्रुप का एक मैच ऑलरेडी हो चुका है, जिसमें कुवैत और सऊदी अरेबिया जो है वो ऑलरेडी एक एक विन कर चुकी है। और देखिए, इसमें हो सकता है आपके दिमाग में यह है कि इसमें कुवैत है, सऊदी अरेबिया है, तो india के क्या चांसेस बनेंगे, लेकिन मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताऊंगा जिससे आपको बिल्कुल लगेगा कि we can qualify, क्योंकि मुझे भी लगता है, तो वो मैं आपको जरूर बताऊंगा। तो पहला मैच कब है हमारे और कितना टाइम पे होने वाले, ये थोड़ा सा एक है ना बड़ी तकलीफ वाली बात है, तो उसको आप सुन लीजिए। तो देखिए, पहला मैच हमारा 3 तारीख को india वर्सेस मालदीव्स रात के 12 बजे हमारे indian टाइम के हिसाब से। तो अभी एक बात है कि देखिए, रात के 12 बजे तो अगर आप सच्चे indianfootballfan होंगे तो भैया आपको कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए, क्योंकि यूरोपियन मैच देखने के लिए हम 2-2 बजे तक जाग सकते हैं, तो हमारे india ही टीम का मैच है तो हम क्या 12 बजे नहीं देख सकते? देख सकते। फिर अगला मैच हमारा 6 अक्टूबर को india वर्सेस कुवैत, और ये भी सेम रात के 12 बजे हमारे indian टाइम के हिसाब से। फिर उसके बाद हमारा तीसरा मैच है 7 अक्टूबर को म्यांमार वर्सेस india, जो कि है 8:45 में indian टाइम के हिसाब से। फिर लास्ट मैच हमारा 9 अक्टूबर को india वर्सेस सऊदी अरेबिया, जो कि है रात को 11:30 बजे। तो देखिए, थोड़ा सा मैच की टाइमिंग और इसको देख के आप ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, ये चलते रहता है, ऐसी चीज़ें हमको देखने को मिलती रहेगी, क्योंकि दूसरी कंट्रीज में मैच है, सऊदी में मैच है, तो उनके टाइम के हिसाब से अपने आप ही मैच जो है वो लेट दिखाई देगा, वो एक सिंपल सी बात है। अब देखिए, बात यह आती है कि हमारे क्या चांसेस लगते हैं। तो देखिए, मैं आपको कुछ ऐसी बात बताना चाहूंगा जिससे मैं आपको ये कह सकता हूं कि हमारी indian टीम इस ग्रुप में सबसे प्रोग्रेसिव टीम है। कैसे? तो देखिए, सबसे पहले सऊदी अरेबिया, ये जो अंडर 17 टीम है 2018 के एशिया कप के लिए qualify भी नहीं कर पाई थी अंडर 17 एज ग्रुप वाले में, ठीक है। उसके बाद कुवैत, कुवैत तो सस्पेंड थी तो वो तो खेल ही नहीं पाई, ठीक। उसके बाद म्यांमार जो है वो 2008 के बाद से कभी qualify नहीं कर पाई अंडर 17 एशिया कप में, और मालदीव आज तक qualify नहीं कर पाई। सबसे प्रोग्रेसिव कौन है? India team. 2018 में हमने क्वार्टर फाइनल्स खेला है, सबसे प्रोग्रेसिव टीम है हमारी, तो कॉन्फिडेंस होना चाहिए हमारे पास उस चीज का कि वी आर डूइंग बेटर। तो ये एक बात है जो कि नजरअंदाज नहीं की जा सकती। और अभी यहाँ पे देखिए, सभी टीम्स को प्रिपरेशन का उतना ही टाइम मिला है क्योंकि कोविड था बीच में। सभी टीम्स बोल सकते हैं आप न्यू है, प्रिपरेशन का टाइम सबको बराबर मिला है, तो ऐसा एक तरफा आपको देखने को नहीं मिलेगा कि सऊदी एक तरफा खेल रही है या कुवैत बहुत अलग खेल रही है, इंडिया बहुत अलग खेल रही है। आप सेम कहेंगे, प्रिपरेशन का टाइम सबको सेम मिला है, बस टैक्टिकल प्लान्स, टेक्निकल एबिलिटीज और किसका कॉन्फिडेंस कितना है, मैच ग्राउंड पर कौन कितना सही तरीके से खेलता है, वो विनर रहेगा, सीधी सी बात। और अभी हम बात करते हैं एक प्रेडिक्शन को लेके कि इंडिया टीम कैसे qualify कर सकती है। देखिए, म्यांमार और मालदीव्स, इनको हमको हराना है, इनके ऊपर हम जीत सकते हैं। क्यों जीत सकते हैं? क्योंकि आप देखिए कुवैत एंड सऊदी अरेबिया ने इन दोनों टीम्स को किस गोल मार्जिन से हराया है, छह गोल के मार्जिन से हराया है। तो इंडिया टीम इतनी बुरी नहीं है कि हम इनको नहीं हरा सकते, पहली बात। और यहाँ पे कोई ये नहीं और कॉन्फिडेंस वगैरह, ये हमारी टीम जो है उसको देख के हम कह सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पे एक बात आ सकती है कि सैफ में हम कैसा खेल रहे थे, लेकिन सैफ कप के फाइनल में हमारी टीम एक अलग तरीके से खेली थी, ज्यादा कॉन्फिडेंस से खेली थी, ज्यादा एनर्जी से खेली थी, उसको देख के हम कह सकते हैं कि हम अच्छा कर सकते हैं। और लास्ट मैच हमने ओमान को तीन एक से हराया, इसमें भी एक बात थी कि भैया हम पेनाल्टी पे जीते थे, है ना, पेनाल्टीज हुई थी कुछ। तो देखिए अगर ओमान जैसी टीम के अगेंस्ट हमको पेनाल्टीज मिल रही है, उनका प्लेयर दस से खेल रही है, उनका प्लेयर बाहर जा रहा है, मतलब टीम कितना फ्रस्ट्रेट हो रही है, तो इंडिया टीम कितना बेटर कर रही है कि ओमान जैसी टीम को फ्रस्ट्रेट कर रही है। इसका मतलब कि हम कुछ ना कुछ तो अच्छी चीज कर रहे हैं। तो इसलिए आप थोड़ा सा पॉजिटिव रहिए इंडिया अंडर 17 के qualifiers को लेके, मतलब मैं तो हूं तो आप भी रहिए, कोई दिक्कत की बात नहीं। उसके बाद हम कुवैत को भी हरा सकते हैं, क्योंकि कुवैत, मुझे ऐसा लगता है कि हमारी तैयारी कुवैत से ज्यादा है, ये मैं अच्छे मतलब पॉजिटिवली बोल सकता हूं, मुझे ऐसा लगता है। बाकी आप इस पे आपकी राय जरूर दीजिएगा। तो मैं समझता हूं कि तीन विन तो हमको करना ही चाहिए, कुवैत, मालदीव्स और म्यांमार। उसका रही सऊदी अरेबिया की बात, तो देखिए सऊदी के पास होम सपोर्ट है, उनके प्लेयर्स थोड़े अच्छे भी रहते हैं, ये आपने देखा भी है। तो सऊदी के अगेंस्ट अगर हम ड्रॉ पे भी जाएं, ड्रॉ भी कर लें, तो हमारे बहुत बेटर चांस है qualify करने के अंडर 17 में, क्योंकि छह टीम जो है बेस्ट रनर अप वो भी qualify कर रही है। इन केस हम ग्रुप में टॉप नहीं करते तो हमारे पास सेकेंडरी ऑप्शन भी है, और मैं तो चाहूंगा कि हम ग्रुप में टॉप करके जाएं, फुल इज्जत के साथ जाएं। तो आपको क्या लगता है प्रेडिक्शन के हिसाब से, आप क्या समझते हैं कि आप हम किस तरीके से जीत सकते हैं, ये आप जरूर बताइएगा। मैं समझता हूं तीन विन तो हमको करने चाहिए और एक ड्रॉ सऊदी से हो जाए तो ठीक है, या उस पर भी विन हो जाए तो वो तो और अच्छी बात है। और हारना नहीं है और गोल कंसीड कम से कम करना है, गोल का मार्जिन हमारा ज्यादा होना चाहिए। जैसे सऊदी और कुवैत ने स्टार्टिंग से गोल का मार्जिन अच्छा रखा है, ये एक प्लस पॉइंट लेके उन्होंने पहला मैच खेला है, तो ये हमको भी करना है, हमको भी गोल का मार्जिन अच्छा रखना है, क्योंकि बाद में हेड टू हेड कहें या फिर गोल डिफरेंस की बात आएगी, वहां पर कहीं ना कहीं ये चीज काम में आएगी, तो ये हमको करना पड़ेगा। इसके बाद सबसे मेन बात आती है टेलीकास्ट की। तो देखिए टेलीकास्ट को लेकर बड़ी दिक्कत है। टेलीकास्ट ऐसा है भैया कि एक प्राइवेट जो है चैनल शाहिद एमबीसी जो कि सऊदी का चैनल है, उस पर ये अंडर 17 Asian Cup qualifier जो है टेलीकास्ट हो रहा है। इंडिया में कहीं टेलीकास्टिंग इसकी नहीं है। अब एक ही चीज हो सकती है हमारे लिए, अगर हमारी किस्मत में होगा तो कोई सऊदी का बंदा इसको यूट्यूब पे दिखा दे, एक ऑप्शन ये, या हमारी जो aiff है ये Facebook या यूट्यूब पे कहीं से लाइव दिला दे, तो हमारे पास ऑप्शन है कि हम ये मैचेस देख सकते हैं, वरना तो हमारे पास कोई चारा नहीं है मैच देख पाएँगे, क्योंकि वो जो चैनल है सऊदी वाला वो सब्सक्रिप्शन बेस्ड है और हम सऊदी का सब्सक्रिप्शन तो ले नहीं सकते। सिंपल सी बात है, ये सीन है, ठीक है। तो टेलीकास्ट के लिए तो बस मैं प्रे वाली बात है, किस्मत होगी तो देख पाएँगे, नहीं तो नहीं देख पाएँगे, ठीक है। तो यही था, आप आपकी राय जरूर दीजिए। मैं पॉजिटिव हूं कि we are qualifying for under 17 Asia cup, बाकी मैच में कुछ भी हो सकता है, बाकी पॉजिटिव रहना हमारा काम है। तो आपकी जो भी राय है हमारी अंडर 17 टीम को लेकर आप जरूर कमेंट में लिख के बताइए और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बैकग्राउंड के लिए मैं फिर से माफी चाहूंगा, कुछ टाइम बाद आपको बैकग्राउंड चेंज दिखेगा वापस से सेम, ठीक है। तो आपको सपोर्ट बनाए रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।